Hi everyone, welcome to my another cooking blog. तो आज थी बच्चों की डिमांड कि भाई kadai paneer बनाया जाए। सो बट मैंने बनाया paneer do pyaza. एक्चुअली kadai paneer की रेसिपी मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, तो मैंने कहा तो चलो आज paneer do pyaza बनाते हैं। तो इतना टेस्टी बना था, मतलब बच्चों को पसंद आया, क्योंकि बच्चों को जनरली दो तीन रेसिपी पसंद होती हैं, बट ये वाली जो रेसिपी है ना वो बहुत बहुत पसंद उन्हें आई थी। तो चलिए आप सभी के साथ भी यहाँ पर शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने चार पांच प्याज लिए हैं, कुछ मीडियम साइज़ के, कुछ छोटे साइज़ के। इन्हें बारीक बारीक चॉप करेंगे। तो मैंने क्या कर रही हूँ, इनको लच्छे वाले शेप में से बारीक बारीक चॉप कर रही हूँ। आप कैसे भी कर सकते हो, क्योंकि चॉप हमें इन्हें बारीक करना है, क्योंकि इसमें जो है ना वो ग्रेवी नहीं बनाई जाती। सबसे बड़ी चीज़ है ना इस सब्जी के अंदर ग्रेवी नहीं बनाई जाती और झटपट फटाफट से सब्जी बनती है। तो यहाँ पर देखिए मैं नाइफ से पहले हाफ प्याज में इस तरह से तीन चार स्लाइसेस करके और इसे बिल्कुल आ, कट कर दूंगी और इसके एक एक लच्छे खोल लूँगी। तो मतलब प्याज भी चॉप हो जाएगा, बहुत अच्छा सा लगता है दिखने में इस तरह से। Paneer do pyaza के साथ यहाँ पर मैं बनाऊंगी आटे से बने हुए नान। तो हो गई ना एक कंप्लीट अच्छी सी थाली, बिल्कुल रेस्टोरेंट से भी बढ़िया हमारी ये थाली बनकर तैयार होगी। तो आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने एक पैन में ले लिया है सरसों का तेल। अच्छे से इसे बिल्कुल गर्म करेंगे। इसमें कुछ खड़े मसाले डाले हैं, तेज पत्ता, साबुत रेड चिली, काली मिर्ची, लौंग, सफ़ेद सॉरी हरी इलायची और बड़ी इलायची, दालचीनी, इन सबको अच्छे से सौटे कर लेंगे। तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है और अच्छा सा लगता है। तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए जो हमने प्याज काटे थे ना, मसाले सौटे होने के बाद इसको प्याज को इसके अंदर डाल देंगे और इन्हें भुनने देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर हम कुछ अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची हमें कूटनी है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने लहसुन की आठ दस कलियाँ ले ली हैं, इन्हें कूट लेंगे। तो लहसुन को अलग कूटेंगे और अदरक और हरी मिर्ची को अलग कूटेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने लहसुन को बिल्कुल बारीक बारीक है ना अच्छे से खलबट्टे में कूट लिया है। पीसना नहीं है, मतलब इस तरह से कूट के सब्जी में डालेंगे ना तो फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। साथ में यहाँ पर ही मैं अब हरी मिर्ची को कट कर ले रही हूँ और अदरक है इसके भी स्लाइसेस करके इसे भी हम कूट लेंगे। तो इस तरह से एक एक स्टेप फॉलो करके बनाना बहुत ही बढ़िया ये सब्जी बनती है। एक बार ट्राई ज़रूर करना। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हो, जैसे कई बार लंच बॉक्स में भी रहता है ना paneer ki sabji देनी है, तो ये भी फटाफट से बनती है। तो ये देखिए यहाँ पर परी आ गई, इसको भी बीच बीच में किया, मुझे भी हेल्प करानी है। अगर लहसुन प्याज का काम नहीं होना है तो ये पूरे टाइम किचन में ही खड़ी रहे। तो बस ये देखिए हमारा अदरक और लहसुन भी इस तरह से कूट चुका है, इसे भी हम निकाल लेंगे। प्याज हमारे अभी तक भुन रहे हैं अच्छा सा कलर आने तक। तब तक यहाँ से मैंने चार या पाँच, चार, ओ, सॉरी, तीन टमाटर ले लिए हैं मीडियम साइज के, इन्हें बारीक बारीक चॉप कर लिया। तो देखिए प्याज का कलर काफ़ी हद तक है ना चेंज हो गया है। तो प्याज हमारे गल ही जाएंगे एकदम। और इसके बाद यहाँ पर मैंने सबसे पहले जो कूटा हुआ लहसुन है इसे डालेंगे, इसे थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। उसके बाद जब लहसुन थोड़ा सा पक जाएगा उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे हमारा कटा हुआ अदरक और हरी मिर्ची।
काटने की जगह से कूट के डालना। कूट के जब डालेंगे ना सब्ज़ी में जो फ्लेवर है ना उसका बहुत अच्छा आता है। तो देखिए जब हमारे अदरक, लहसुन, हरी मिर्च वो भी सौटे हो गए, उसके बाद हमने जो बारीक हमारे टमाटर काटे थे, ये टमाटर इसके अंदर डालेंगे और इन्हें भी अच्छे से पकाएँगे। इसके बाद इसमें हम डाला, डालेंगे मसाले। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच है ना कश्मीरी रेड चिली डाल दी है और वन फोर्थ टी हल्दी और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है ताकि हमारे टमाटर जो है ना वो जल्दी से गल जाएँ। तो बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ी देर कुक करेंगे और थोड़ा सा पानी इसमें डाल दे रही हूँ ताकि जल्दी से टमाटर पके, क्योंकि बिल्कुल सूखा सूखा सा मसाला हो गया है। तो बस थोड़ा सा पानी यहाँ पर मैंने ऐड किया, इसे ढक के छोड़ दिया और तब तक के लिए इसके लिए ग्रेवी से तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने वन फोर्थ करके करीब दही ले लिया है, आधा कप, सॉरी, आधा कप के करीब यहाँ पर दही लिया है। वन फोर टी एस पी हल्दी पाउडर आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, दो चम्मच यहाँ पर भरकर धनिया पाउडर है और एक चम्मच यहाँ पर सौंफ का पाउडर है और एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच है यहाँ पर गरम मसाला। इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। जीरा पाउडर थोड़ा सा कम रह गया था मेरा और थोड़ी सी यहाँ पर मैं कलर अच्छा है उसके लिए आधा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। इन सारी दही को अच्छे से फेंट लेंगे, मतलब लम्स नहीं रहना चाहिए, फिर वो अदरवाइज सब्जी में लम्स आएँगे। तो मैंने इसको रई से इस तरह से फेंट लिया ताकि दही है ना उसमें लम्स ना हो। आधा कप दही है यहाँ पर। तो देखिए सारा मिक्स हो गया। सब्जी में भी देखिए टमाटर प्याज है ना वो काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं। तो देखिए इसे और प्रेस करते हुए इस तरह से इसे और अच्छे से गला लेंगे ताकि फटाफट से ये गल जाए। ये देखिए बहुत ही प्यारी सी सब्जी लग रही है दिखने में, खाने में बहुत टेस्टी बनी थी। अब हमने जिस दही को फेंटा था ना, इस दही को डालेंगे हम हमारे इस मसाले के अंदर, मसाले के साथ है। बस यहाँ पर गैस को एक बार मैंने कम कर दिया और फटाफट दही डाला है ना, तो <clears throat> तुरंत ही तुरंत सब्जी को लगातार चलाएँगे थोड़ी देर के लिए, जब तक कि लगे ना कि अच्छे से बॉयल आ गया दही के अंदर, क्योंकि फिर दही फटता है। तो देखिए उसके बाद बॉयल आया, थोड़ी देर चलाया तो थोड़ा सा पानी यहाँ पर ऐड कर रहे हैं ताकि जो सब्जी है ना बैलेंस रहे, मतलब थोड़ी सी ग्रेवी उसकी और बने। तो इसे ढक देंगे, ढककर इसे पकाएँगे। तब तक के लिए इसके अंदर हम इसमें डालने वाले हैं, इसको मीडियम बिल्कुल लो फ्लेम पे छोड़ दिया है मैंने ढककर, सब्जी बनती रहेगी। इसके बाद यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, पनीर ले लिया है ढाई सौ ग्राम, इसे क्यूब्स के अंदर चॉप कर रहे हैं। और प्याज, paneer do pyaza का नाम है तो प्याज के भी शेल्स हम यहाँ पर निकाल लेंगे। तो प्याज को सबसे पहले मैंने हाफ किया, फिर उसका भी हाफ किया और ये देखिए इसे इस तरह से अलग अलग कर लेंगे तो पूरे शेल्स यहाँ पर निकल जाएँगे। तो यहाँ पर सारे मैंने मतलब दो प्याज लिए हैं, बड़ी साइज के ही हैं, थोड़े मीडियम से बड़े। तो ये देखिए हमारे प्याज भी यहाँ पर कट चुके हैं, पनीर भी कट कर तैयार है। अब इसे सौटे करेंगे ताकि एक बढ़िया सा फ्लेवर आए। तो सौटे कैसे करेंगे वो देखिएगा। तो यहाँ पर मैंने पैन में सरसों का तेल लिया, सरसों का तेल ही यूज़ कीजिएगा। इसमें एक चम्मच साबुत धनिया और एक चम्मच ही डाला है यहाँ पर कुटा हुआ, सॉरी कुटा हुआ धनिया था साबुत वाला, और एक चम्मच जीरा, है ना, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच धनिया। धनिया को थोड़ा सा क्रश कर लिया। इसमें डाल देंगे हम पनीर। जो धनिया डालने से जो फ्लेवर है ना सब्जी का, बहुत अलग सा हो जाता है। और जैसे हर सब्जी की हम बोलते हैं ना पनीर की ग्रेवी, जैसे रेस्टोरेंट में जाते हैं तो एक जैसी ही लगती है, नहीं, आप मेरे पेज पे मतलब चैनल पे आपको बहुत सारी paneer ki sabji की रेसिपी और मिलेंगी, तो सबका टेस्ट और फ्लेवर आपको अलग अलग लगेगा। तो ट्राई कीजिएगा, बनाइएगा और मेरे साथ अपने फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो देखिए इसे मिक्स कर रहे हैं अच्छे से, पकने देते हैं। जब पनीर थोड़ा सा पक गया उसके बाद यहाँ पर मैं प्याज डाल रही हूँ। पनीर को पहले थोड़ा पकाइएगा, उसके बाद यहाँ पर प्याज डालिएगा, क्योंकि प्याज फिर जल्दी से पक जाएगा। चाहो तो आप पनीर को डीप फ्राई भी कर सकते हो, ये प्रोसेस केवल प्याज के साथ कर सकते हो, बट डीप फ्राई में नहीं करना है। तो बस वन फोर टी एस पी यहाँ पर हल्दी पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक डाला है। अब इसे जो इसकी फ्लेम है ना वो फुल रखनी है, लो फ्लेम पे इसे नहीं पकाना है, फुल फ्लेम पर हमें इसे पकाना है। ये इसका मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टेप है। अब ये देखिए काफ़ी है ना पक चुका है ये, जैसे पनीर में भी है ना ऐसा लगता है जैसे डीप फ्राई किया है, कुछ कुछ इस तरह का टेक्सचर भी आ गया। तो ये हमारी जो मसाला था ना ये बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने दूसरी गैस पे छड़ रख दिया था पकने के लिए, काफ़ी गाढ़ा था। तो इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी यहाँ पर, ताकि थोड़ा सा ग्रेवी जैसा भी लगे भाई, बिल्कुल सूखा सूखा सा ना लगे। तो थोड़ा सा पानी डाल के इसे थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ, एक साथ ज़्यादा नहीं। तो पानी है ना अंदाजे से के साथ ही जाएगा, पानी का जैसे कोई यहाँ पे मेजरमेंट नहीं है। इसे ढकेंगे और ढककर इसे पकने देंगे। तो देखिए काफ़ी पक चुका है, उबाला इसमें अच्छे से आ चुका है। अब यहाँ पर थोड़ी सी मैं कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ और इसे इसके अंदर डाल रहे हैं जो हमने पनीर और प्याज को सौटे किया था वो। अब तो इसे मिक्स करेंगे इसमें अच्छे से और इसके बाद थोड़ी देर और पकाएंगे। इसके बाद जो फ्लेवर होगा ना, मतलब इस सब्जी का कलर टेस्ट यार बहुत ही औसम था, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती, इतनी बढ़िया ये सब्जी बनी थी। इसे वापस ढकेंगे, लो फ्लेम पे इसे पकने देंगे। अब इसके बाद देखिए ढककर जब हमने इसे पकाया तो इसका जो तेल वेल था ना सब देखो कितना बढ़िया तरीके से इसे लग रहा है ऊपर आ गया। अब यहाँ पर कुछ नहीं, मैं दो चम्मच जो घर की मलाई होती है उसे फेंट के इसमें डाल रही हूँ, तो इसका जो इससे इससे इसका टेस्ट है ना वो भी और इन्हेंस होगा, अच्छी लगेगी सब्जी खाने में। तो ये देखिए इसे मिलाई डाली है, बस बिल्कुल बेसिक सी सब्जी है, ना ही इसमें हमें ग्रेवी को पी मतलब टमाटर प्याज को पीसना, कुछ भी हमें नहीं करना। उसके बावजूद भी हमारी सब्जी देखो कितनी बढ़िया बनी है ना। तो बस एक बार मलाई डाली है, ढका है और फिर ढक के इसे हटा पकने दिया थोड़ा सा एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे। देखिए तो सब्जी हमारी बन गई है। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे, चाहो तो थोड़ा हरा धनिया और डाल सकते हो। सब्जी रेडी है। अब इसके लिए हम इंस्टेंट वाले नान बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पर दो कटोरी मैंने आटा ले लिया, कप से ले लीजिए, कटोरी ले लीजिए। अब इसमें डालेंगे हम नमक, चीनी और दही। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए मैं डाल रही हूँ आधा cup sorry one fourth cup के करीब यहाँ पर दही डाला है। दही फ्रेश है, बहुत खट्टा वाला दही यहाँ पर नहीं लेना है। आधा चम्मच यहाँ पर नमक डाला है और एक चम्मच डालेंगे इसके अंदर चीनी। तो बेसिक सी चीज़ें हैं, उसके बाद भी आ, जो नान है ना इंस्टेंट वाले नान है। अब यहाँ पर मैंने डाल दिया है आधा चम्मच फ्रूट सॉल्ट इनो। ब्लू वाला पैक यूज़ किया है, आप कोई सा भी ले लो, जो अगर ग्रीन वाला आता है वो वाला हो तो वो वाला यूज़ कर लो। अब बस इसे मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को पहले आटे में और इसके बाद धीरे धीरे इसका पानी डालकर इसका आटा लगाएँगे। तो बहुत सख्त डो इसका, ऐसा नहीं कि बिल्कुल सख्त और बिल्कुल लूज, ऐसा भी नहीं लगाना, नॉर्मल सा इसका डो लगाएँगे और इसके फटाफट से मतलब ज़्यादा नहीं, सिर्फ़ पाँच मिनट डो को रेस्ट पे छोड़ेंगे और इसके बाद इसके नान बनाना स्टार्ट कर देंगे। बहुत ही बढ़िया इसके है ना नान बनते हैं। तो देखिए इसका डो जिस तरह से लगा रही हूँ ना मैं, मतलब ना बहुत टाइट है ना बहुत लूज है, इस तरह का डो आपको रखना है। थोड़ा सा घी इसमें ले रही हूँ और इसे एक बार वापस से घी लगा के इसे थोड़ा सा नीट कर देंगे। घी ले लीजिए, तेल ले लीजिए, मतलब जो भी आप प्रीफर करते हो वो ले लीजिएगा। तो बस इसे अच्छे से एक बार नीट करेंगे और ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे, ज़्यादा नहीं। और इसके तुरंत बाद ही हम इसके नान बनाएँगे। तो मैंने पाँच मिनट इसको छोड़ दिया है। इसके बाद इसके हम यहाँ पर बनाते हैं नान। तो ये देखिए इसकी एक लोई ली, थोड़ा सा और नीट कर लिया था इसको, एक लोई ली, इसे हम बेलेंगे अब, जैसे नान वाली शेप में हम इसे बेलेंगे। तो थोड़ा सा आटा लगा के आप चाहो राउंड बेल लो, चाहे जैसे लंबा वाला जो ओवल शेप होता है वैसे बेल लो, जैसे भी आपको प्रीफर कर, पसंद हो ना उस तरह से आप इसे बेल दीजिए। यहाँ पर थोड़ी सी हम कलौंजी लगाएँगे और थोड़ा सा लगाएँगे यहाँ पर कसूरी मेथी। परी जिद कर रही है कि मुझे भी लगानी है तो प्लीज़ मुझे दो, तो उसको बहुत मज़ा आता है ऐसे कुछ करने के में। तो देखिए एक बार और ये सब डालने के बाद बेलन इसके ऊपर लगा देंगे। तवे को हमने गरम रख दिया, इसके पीछे है ना हल्का हल्का पानी लगाएँगे, बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं लगाना है। तो बस थोड़ा सा इसके ऊपर पानी लगाया हमने और इसे रख देंगे हम तवे के ऊपर। तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए ये हमने इसे तवे के ऊपर रख दिया और इसको थोड़ा सा प्रेस कर दिया ताकि अच्छे से ये चिपक जाए, छूटे ना। अब थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही सिकने देंगे। उसके बाद तवे को उल्टा, यहाँ पर ना लोहे का तवा ही लीजिएगा क्योंकि हम इसे तवे से सेकने वाले हैं ना, नॉन स्टिक तवे के साथ नहीं बनेगा, स्पेशली इस पर लोहे का तवा ही जाएगा। तो देखिए फूल भी रहा है थोड़ा थोड़ा सा, तो दूर पास के मतलब थोड़ा सा दूर से सेका है, पास से नहीं। तो ये देखिए हमारा जो नान है ना ये सिक गया है, तंदूरी नान। अभी इसको थोड़ी देर, अभी थोड़ा सा हटा नहीं है, थोड़ी देर और इसे सिकने देते हैं। तो देखिए पीछे से भी इसका कितना बढ़िया टेक्सचर आया है। हल्का सा इसे गैस पे और सेक लेते हैं, थोड़ा सा घी लगाते हैं और ये हमारे जो नान है ना आटे से बने हुए बन के तैयार हो गए। थोड़ा सा मोटा इन्हें रखना है। I hope आप सभी को रेसिपी पसंद आई होगी। तो ये था हमारी थाली, सिंपल सी थाली बनकर तैयार है। तो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।